Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी एक ऐसा reuse idea जो कि आपके बहुत काम आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये डेनिम की dress है जो कि मेरे पास बेकार पड़ी हुई थी। मेरी डॉटर को ये tight ho chuki है ऊपर से, तो अब ये मेरे पास बेकार पड़ी थी, तो अब हम इसको reuse करेंगे। ये देखिए फोर इंच पे मैंने मार्किंग की है, जहाँ से हमारा घेरा स्टार्ट होता है ऊपर की तरफ। फोर इंच पे मैंने मार्किंग करके एक लाइन ड्रॉ की हुई है। तो अब हम इसको यहाँ से कट कर देंगे और बहुत ही आसानी से पाँच मिनट में यही जो बेकार पड़ी हुई dress है ये हमारे काम आ जाएगी। तो आप वीडियो लास्ट तक देखिए तो आपको पता चलेगा कि हमने कैसे इसको reuse किया है। तो ये मैंने कट कर दिया है ऊपर का पार्ट। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको अंदर की ओर हम फोल्ड करेंगे, इसीलिए हमने फोर इंच लिया है क्योंकि दो इंच अंदर की ओर फोल्ड होगा और ये बहुत ही ब्यूटीफुल प्रिटी सी हमारे पास skirt रेडी हो जाएगी। डेनिम की skirt का आजकल बहुत ट्रेंड है, तो इसको आसानी से हम घर में ये midi dress से ही बनाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये ऑरेंज कलर की जो इसमें पाइपिंग लगी हुई है, इसको हमें हाइड करना है। तो मैंने ऊपर का जो चोली का पार्ट है उसमें से थोड़ा सा फैब्रिक लिया है। तो अब हम इसके ऊपर ऐसे अटैच कर देंगे इसको, ताकि जो हमारी पाइपिंग है ये नज़र ना आ जाए, ना आए, हाइड हो जाए। क्योंकि अगर ये ऑरेंज कलर की पाइपिंग नज़र आएगी तो ये अच्छा नहीं लगेगा यहाँ से बेल्ट पे। तो इसको हम हाइड कर देंगे, ऊपर से ऐसे सिलाई लगा के ये फैब्रिक जो है ऊपर अटैच कर देंगे। तो बड़े ध्यान से देखिए, चारों तरफ से फोल्ड करते हुए इस फैब्रिक को हम इसके ऊपर अटैच कर देंगे, जिससे कि हमारी जो सारी पाइपिंग है ये हाइड हो जाएगी। तो ये देखिए, बड़े ध्यान से तीनों तरफ हमें चारों तरफ सिलाई लगा देनी है। फोल्ड करते हुए ये सिलाई लगानी है। अब हम ये लास्ट जो है हमारी साइड, इस पे इसको भी फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारी जो है सिलाई वो कंप्लीट हो चुकी है। और ये देखिए, ये हमारी मगजी जो है जो बाहर की तरफ आएगी वो हाइड हो चुकी है। तो अब हम देखिए फ्रेंड्स, अब हम जो है इसका बेल्ट बनाएंगे। तो ये मेरे पास इलास्टिक है, ये ट्वेंटी सिक्स इंच मैं लूँगी। आप चाहें तो अपनी कमर के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। सिक्स इंच मैंने यहाँ से लिया है और इसको दोनों किनारों को पकड़ के यहाँ से हम मजबूती से पक्का कर देंगे सिलाई मशीन की हेल्प से। तो बहुत सी सिलाइयाँ लगाते हुए इसको हम अच्छे से मजबूती से या इस जोड़ को पक्का कर देंगे।
ये देखिए, ये मैंने मजबूती से इसको कर दिया है, जोड़ को पक्का। तो अब हम ये लेंगे, इसका जो घेरा है उसको पकड़ेंगे एक साइड से, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे इलास्टिक रखते हुए और बाकी का जो फैब्रिक एक्स्ट्रा है उसको फोल्ड कर देंगे अंदर की ओर। और सबसे पहले तो हम इलास्टिक के यहाँ ऊपर एक सिलाई लगाएंगे ताकि जो इलास्टिक है हमारी इसमें हिले नहीं। ये देखिए, यहाँ से एक या दो सिलाई लगाते हुए हम टर्न हो जाएंगे। तो अब हम ये सारे घेरे में इलास्टिक को बीच में नहीं लाना है, तो सारे घेरे में हमको सिलाई लगा देनी है। बिल्कुल इक्वल हमें रखना है सारा घेरा इसका। तो आप चाहें तो पहले सिलाई लगा के बाद में इलास्टिक डाल सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही आसान तरीका है इलास्टिक ऐड करने का। तो ये सारी धीरे-धीरे हमें इलास्टिक को खींचते हुए ये सारी सिलाई घेरे की लगा देनी है, फोल्ड करते हुए, और इलास्टिक बीच में नहीं आनी चाहिए। इस तरीके से ये हमें सिलाई लगाते जाना है। और बहुत ही आसानी से हमारी जो बेकार पड़ी हुई अलमीरा में बेकार पड़ी हुई थी ये frock मेरे पास, तो मेरी डॉटर को skirt चाहिए थी डेनिम की, तो मैंने उसको ये reuse करके skirt बना के दी है। तो ये अब हमारे यूज़ में आएगी। तो ऐसे ही आप भी जो बेकार पड़ी हुई आपकी ड्रेसेस हैं उनको reuse कर सकते हैं। और ये बहुत से टॉप्स के साथ ये हमारी जो डेनिम की skirt है ये यूज़ हो जाएगी। तो ये देखिए, ये सारे घेरे में मैंने अच्छे से खींचते हुए सिलाई लगा दी है। ये हमारी सिलाई जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से ये इसका इलास्टिक इसके अंदर पड़ चुकी है और ये बहुत ही अच्छे से इसका जो है नेफा बन चुका है। और ये देखिए, ये प्रिटी सी skirt हमारे पास अब रेडी है। तो देखा आपने कि कैसे हमने बेकार पड़ी हुई जो हमारी ड्रेस थी, जो कि अलमीरा में बिल्कुल बेकार पड़ी हुई थी, उसको हमने reuse करके कितना प्रिटी सा ये skirt बनाया है। तो होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको और भी ऐसे यूज़फुल आइडियाज़ चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए अगर आपको पसंद आई है। ज़रा सी भी आपको अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इसको लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए फ्रेंड्स। मैं अपने चैनल में ऐसे बहुत ही से यूज़फुल आइडियाज़ देती रहती हूँ और मेरे चैनल में आपको ब्यूटी एंड stitching से रिलेटेड बहुत सी वीडियोस मिलेंगी और बहुत से यूज़फुल आइडियाज़ मिलेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आगे और भी वीडियोस ऐसी हेल्पफुल देखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए। Bye bye friends, take care.